हरियाणा के गृह मंत्री anil vij के द्वारा अभी भी कर दी है बड़ी घोषणा। रात आठ बजे आया है बड़ा फैसला। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो जी हाँ, बता दें कि अंबाला में 40 किलोमीटर लंबा बनेगा रिंग रोड। चौदह सौ पचासी करोड़ के प्रोजेक्ट के लिए 600 करोड़ में ज़मीन होगा अधिग्रहण। तो ट्रैफिक की बेहतर सुविधा के लिए अब 40 किलोमीटर लंबा रिंग रोड बनेगा। चौदह सौ पचासी करोड़ के इस प्रोजेक्ट के लिए ज़मीन अधिग्रहण की जो कार्रवाई है शुरू हो चुकी है। गृह मंत्री anil vij ने मंगलवार को छह गांवों के किसानों के खाते में सीधे एक सौ सात करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर करने का काम किया है। इन किसानों को बाकायदा विज की ओर से चेक भी बांटे गए हैं। गृह मंत्री anil vij ने कहा कि किसानों के खाते में आरटीजीएस के माध्यम से सीधा पैसा आएगा, चेक केवल रस्मी तौर पर प्रदान किए जा रहे हैं। उन्होंने मंगलवार को गांव बाढ़ा, बुहावा, धुराली, दुखेड़ी, कोट कछुआ खुर्द एवं मोहड़ा के दो सौ तिरपन किसानों को लगभग एक सौ सात करोड़ रुपए की राशि वितरण की है। बताया जा रहा है कि रिंग रोड परियोजना के तहत लगभग छह सौ करोड़ रुपए की राशि उन किसानों को दी जाएगी जिनकी जमीन अधिग्रहित की गई है। बता दें कि इस रिंग रोड बाईपास का काम करेगा और वाहन चालक शहर के भीड़भाड़ वाले इलाके में आए बिना बाहर से आगे निकल सकेंगे। तो गृह मंत्री ने बताया कि इस परियोजना में जमीन की कीमत का आधा पैसा केंद्र सरकार दे रही है, आधा पैसा प्रदेश सरकार दे रही है। केंद्र सरकार ने जो पैसा देना है उसमें से लगभग सौ करोड़ रुपए हमारे पास अब तक आ चुका है, जो कि वितरण किया जा रहा है। शेष राशि भी जल्द लाने का प्रयास किया जा किया जा रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर जो गृह मंत्री ने बताया कि रिंग रोड अंबाला में बाईपास का काम करेगी। अंबाला के चारों तरफ रिंग रोड होगी। जगाधरी से आने वाले वाहन शहर में आए बिना सद्दोपुर निकल जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, तो ये बड़ी योजना है हरियाणा सरकार के गृह मंत्री anil vij की।